MetabolismoTV में आपका स्वागत है, आपके metabolism और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का स्रोत। ठंडा पानी या सामान्य तापमान? मैं Frank Suárez हूं, मोटापा और metabolism विशेषज्ञ। खैर, बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या हम ठंडा पानी या सामान्य तापमान का पानी पीने की सलाह देते हैं, या क्या यह सच है कि ठंडा पानी नुकसान करता है? खैर, मैं आपको बताना चाहता हूं कि वास्तव में साहित्य में ऐसा कुछ भी नहीं है जो यह साबित करे कि ठंडा पानी शरीर को नुकसान पहुंचाता है। बिल्कुल, जो महत्वपूर्ण है वह यह है कि आप पानी पिए। यदि आप पर्याप्त पानी नहीं पीते हैं तो आप मोटापा, डायबिटीज, कैंसर और शरीर में कई समस्याओं का जोखिम उठा रहे हैं। पानी की आवश्यकता, और मैं इसे समझाने के लिए एक पल के लिए बोर्ड पर जा रहा हूं, यह बहुत महत्वपूर्ण है। मैं अभी वापस आकर आधा गिलास पानी पीता हूं। पानी की आवश्यकता महत्वपूर्ण है। पानी आवश्यकता, वह सूत्र जो देखा गया है कि विफल नहीं होता, जो सूत्र हमारे पास metabolism की शक्ति पुस्तक में और डायबिटीज़ बिना समस्याओं के पुस्तक में है, इस सूत्र की सिफारिश की जाती है और यह विफल नहीं होता। आप अपने शरीर का वजन बताते हैं। अगर वह वजन पाउंड में है तो आप उसे सोलह से विभाजित करते हैं, और अगर वह वजन किलोग्राम में है तो आप उसे सात से विभाजित करते हैं। दोनों का परिणाम समान होता है। उदाहरण के लिए, एक व्यक्ति का वजन एक सौ साठ पाउंड है जो लगभग सत्तर किलोग्राम होता है। आप एक सौ साठ को सोलह से विभाजित करते हैं और आपको दस मिलता है। आप सत्तर को सात से विभाजित करते हैं, आपको दस मिलता है। यह एक छोटा सूत्र है जिससे इसे प्राप्त किया जा सकता है। डॉ बैटमैन येलिड प्रसिद्ध पुस्तक आपके शरीर की पानी के लिए पुकार के लेखक हैं, जिन्हें मैंने हमेशा पानी के विषय में अपने विशेषज्ञ के रूप में उपयोग किया है। मुझे लगता है इस धरती पर उस व्यक्ति से अधिक पानी के बारे में कोई नहीं जानता। जब से मैंने नेचुरल स्लिम, metabolism की शक्ति, डायबिटीज बिना समस्याओं के उस सूत्र का उपयोग करना शुरू किया है, हमने केवल चमत्कार ही देखे हैं। जिसे एसिडिटी या रिफ्लक्स हो, मुख्यतः पानी की कमी से पीड़ित है। वह पानी पीना शुरू करता है तो रिफ्लक्स और एसिडिटी दोनों कम हो जाते हैं। ये मैंने डॉक्टर बैटमैन येलिड से सीखा और इसे हजारों और हजारों लोगों पर आजमाया है। ये आवश्यकता है। आप कहते हैं इतने पाउंड, मैं इसे सोलह से विभाजित करता हूं, मुझे दस गिलास मिलते हैं। जाहिर है अगर आपका वजन अधिक है तो जब आप इसे विभाजित करेंगे तो आपको दिन में अधिक गिलास मिलेंगे। ये आठ औंस के गिलास हैं या दो सौ चालीस एम एल के गिलास, जो कि एक ही बात है, है ना? अब पानी के मामले में महत्वपूर्ण बात यह है कि इसकी मात्रा पर ध्यान देना चाहिए। अब अगर यह अगर यह सामान्य तापमान पर है, जो कि समय का सामान्य तापमान है, या अगर यह ठंडी है, तो महत्वपूर्ण यह है कि इसे पिया जाए। लेकिन यह ज्ञात है कि ठंडा पानी मांसपेशियों और तंत्रिका तंत्र पर जो प्रभाव डालता है, उससे केशिकाओं को संकुचित होने के लिए मजबूर करता है। इसका मतलब है कि अवशोषण के दृष्टिकोण से यह सामान्य तापमान के पानी से बेहतर है, लेकिन यह कोई बहाना नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको ठंडा पानी पसंद है तो अपना पानी पीजिए। महत्वपूर्ण यह है कि आप अपना पानी पिएं। इतना महत्वपूर्ण नहीं है कि वह सामान्य तापमान का हो या ठंडा, चाहे वह गर्म हो जैसा लोग कहते हैं या ठंडा। यह महत्वपूर्ण है कि आप अपनी आवश्यकता के अनुसार मात्रा लें। स्वाभाविक रूप से आपको जानना चाहिए कि अगर यह सामान्य तापमान पर हो तो बेहतर अवशोषित होता है, क्योंकि यह आंतरिक नसों को संकुचित नहीं करता और केशिकाओं को बंद नहीं करता। ठंडा पानी ऐसा करता है। एक व्यक्ति जो ठंडा पानी पीता है वह इसे इसलिए पीता है क्योंकि उसे ठंडा पानी पसंद है, लेकिन उसे थोड़ा अधिक पानी पीना चाहिए कि उस पानी का कुछ हिस्सा अपने स्थान तक नहीं पहुंचेगा और नहीं पहुंचेगा, क्योंकि ठंड से नसें सिकुड़ जाती हैं और पानी को उतनी आसानी से प्रवेश नहीं मिलता। तो चाहे वह सामान्य तापमान पर हो या ठंडी, महत्वपूर्ण यह है कि आप पानी भी पिएं। वास्तव में मैं आपके और पानी के लिए एक जाम उठाता हूं, क्योंकि मुझे कहने दीजिए, यह चमत्कार करता है और सत्य हमेशा विजयी होता है।